इन दिनों राजधानी दिल्ली समेत देश के लगभग सभी राज्यों में आई फ्लू ने कहर मचा रखा है। इसे मेडिकल भाषा में पिंक आई इन्फेक्शन या कंजक्टिवाइटिस भी कहा जाता है। ऐसा माना जा रहा है कि बारिश और बाढ़ की वजह से ये स्थिति पैदा हुई है। eye flu ke lakshan की बात करें तो इस संक्रमण में मरीज की आंखें लाल हो रही हैं, आंखों में सूजन हो जाती है, आंखों से लगातार पानी और गंदगी निकलती रहती है, साथ ही आंखों में जलन, चुभन और दर्द महसूस होता है। ये इन्फेक्शन कम से कम एक हफ्ते तक बना रहता है। सबसे चिंता की बात यह है कि eye flu eye to eye contact से तेजी से फैलता है। इसके अलावा मरीज के किसी के संपर्क में आने से भी ये फैल सकता है। इसके लिए कई आई ड्रॉप और दवाएं, लेकिन आप कुछ घरेलू उपायों के जरिए भी इससे मुक्ति पा सकते हैं। लेकिन ध्यान रहे, अगर आपकी आंखों में जलन और दर्द कम स्तर पर है, अगर आपको ज्यादा दर्द या परेशानी नहीं हो रही है, तो ही आप इन घरेलू उपायों का इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको बता दें कि आई फ्लू में तेज दर्द, सूजन और जलन होती है। ऐसे में आंखों को ठंडाई देने से आपको आराम मिल सकता है और ये काम टी बैग से बेहतर कोई नहीं कर सकता। कुछ तरह के चाय में एंटी इन्फ्लेमेटरी और सूदिंग यानी आराम देने वाले गुण होते हैं। स्टडीज में पता चला है कि ग्रीन टी, कैमोमाइल, रूइबोस और ब्लैक टी में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं। आंखों पर टी बैग का उपयोग सूजन को कम करने का काम कर सकता है। इसके साथ ही आंखों पर ठंडी सिकाई भी आप कर सकते हैं। अगर आपको आंखों में रेडनेस और जलन महसूस हो रही है तो ऐसे में अगर आप सोच रहे हैं कि गुलाब जल डालकर आपको आंखों में रिलीफ मिल जाएगा तो आप बिल्कुल गलत हैं। मार्केट में मिलने वाले गुलाब जल में कई तरह के केमिकल्स मिलाए जाते हैं। रोज वाटर में रोज की महक के लिए फ्लेवर भी मिलाया जाता है। ऐसे में अगर आप आई फ्लू में अपनी आंखों में डालेंगे तो आपको आंखों में गंभीर जलन, ज्यादा पानी आना और आंखों में गहरे घावों की समस्या भी हो सकती है। तो ऐसा करने से बचें और आई फ्लू में डॉक्टर के प्रिस्क्राइब्ड आई ड्रॉप ही अपनी आंखों में डालें। तो दोस्तों, हमारे आज के इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करती हूँ आपको हमारा ये वीडियो पसंद जरूर आया होगा। हमें कमेंट में जरूर बताएं कि आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा। वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।